Sakhi Saheli.
SAKHI SAHELI कार्यक्रम सुनने वाले सभी श्रोताओं को मन्नो बोहरिया और नमस्कार नमस्कार बुआ जी।
प्यारी बुआ का नमस्कार। हम्म इतनी मिश्री घोल के बोलती हो ना कि हमें भी लगता है कि थोड़ी बहुत हम भी ले लें। जैसे कि अगर तुम्हारे पास दस ग्राम है तो एक ग्राम तो हम ले ही लें, लेकिन आ ही नहीं पाती है, क्या करें?
अरे नहीं बुआ जी, ऐसी बात नहीं है। क्या है ना कि आज हम बहुत खुश हैं।
हाँ।
आज कहना चाहिए आजकल हम बहुत खुश हैं।
अच्छा। क्या बात है, क्या बात है।
हाँ, क्योंकि भाई शाम होते ही कहीं ना कहीं से निमंत्रण आ ही जाता है शादियों का।
हम्म हम्म।
हालांकि गर्मी चल रही है लेकिन शादियों का भी माहौल चल रहा है। हम्म तो <laughs>
हम्म ये तो हमें पता ही नहीं था कि गर्मी बहुत है। फिर बड़ा सोचना पड़ता है कि क्या पहने, कि गर्मी अगर लगे भी तो भी चल जाए, लेकिन अच्छा अच्छे लगना भी उतना ही ज़रूरी है।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
तो चलो इसी पर बात कर लेते हैं कि गर्मी में जो शादी समारोह होते हैं उनमें क्या क्या होता है और क्या क्या ख्याल रखना चाहिए, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल।
बढ़िया, सही है।
जी और हाँ और एक खास विषय है हमारी सखियों के लिए कि हाँ भाई, क्योंकि क्या होता है कई बार हम बाहर जब काम करने जाते हैं, खासकर जो कामकाजी महिलाएं होती हैं, तो घर और बाहर के बीच जो तालमेल होता है वो बैठाना जो होता है बहुत मुश्किल होता है।
और क्या? हम्म हम्म।
हालांकि हमारी जो सखियां हैं वो कर लेती हैं तो इस <laughs> जी हाँ।
हाँ, महिलाओं के लिए वैसे कुछ मुश्किल नहीं है, फिर भी हम लोग बात कर लेंगे। वो तो कहेंगे अरे ये सब तो हम करते ही हैं, आप क्या बता रही हैं। <laughs> लेकिन कामकाजी महिलाएं और घर, और उसके संग संग देखो जो कामकाजी नहीं हैं वो भी कुछ ना कुछ आजकल प्रयास कर रही हैं, जो कहते हैं ना स्वतंत्र रूप से कुछ करना, वो भी करती रहती हैं।
हाँ। हम्म।
तो भाई उसको करते रहिए और किस तरह से घर में आप सामंजस्य स्थापित करती हैं खुद बताइए।
हम्म।
थोड़ा बहुत जो हम लोगों को अनुभव है वो हम साझा कर लेंगे और कुछ खाना पकाना भी बता देंगे जो फटाफट बने।
बिल्कुल। हाँ हाँ भाई आज तो व्यंजन की मतलब कहना चाहिए, हाँ हम तो चाहेंगे <laughs> श्रोता जी।
दिन है ना। हम्म, लेकिन मन्नो बहुरिया आज तो दिन जो है वो सखी विशेष में जो है वो आ, कला के क्षेत्र से है। तो कला के क्षेत्र से आज हम बात करेंगे सुहास जोशी जी की, जो अभिनेत्री हैं।
जी। जी हाँ।
तो बात करते हैं उनकी कि बहुमुखी प्रतिभा के धनी सुहास जोशी मराठी थिएटर में जाना पहचाना नाम है, साथ ही टीवी और फिल्मों में भी काम किया है इन्होंने, हिंदी में भी काम किया है।
बिल्कुल।
जन्म 12 जुलाई सन उन्नीस सौ सैंतालीस महाराष्ट्र में हुआ और कॉलेज के दिनों दिनों से ही सुहास जोशी अभिनय के क्षेत्र से आकर्षित हो गई थी और उन्होंने कुछ नाटक में अभिनय किया और इस तरह से अभिनय में रुचि होने के कारण राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय एनएसडी दिल्ली में अभिनय के लिए तीन साल का डिप्लोमा कोर्स किया। उन्हें प्रसिद्ध थिएटर निर्देशक इब्राहिम अल्काजी से प्रशिक्षण मिला।
बिल्कुल। और अभिनेत्री सुहास जोशी जो हैं अपने कैरियर की शुरुआत उन्होंने की थी 1972 में मराठी नाटक बैरिस्टर से।
विजया मेहता द्वारा निर्देशित नाटक जयवंत दलवी द्वारा लिखा गया था और सुहास जोशी ने इस नाटक में राधा की भूमिका निभाई थी और साथ ही बैरिस्टर की मुख्य शीर्षक भूमिका में थे जाने माने अभिनेता स्वर्गीय विक्रम गोखले जो उस समय भी फ़ेमस थे बिल्कुल सक्रिय थे।
हम्म। सक्रिय थे हाँ बिल्कुल। और सुहास जोशी ने उसके बाद बहुत सारे नाटकों में अभिनय किया।
जी।
जैसे कि विजय तेंदुलकर की कन्यादान सई परांजपे की जो थी वो है हाँ सखे शेजारी।
सखे शेराजी सिजारी और
कन्यादान नाटक में उनके साथ सहायक अभिनेता थे डॉक्टर श्रीराम लागू और नाटक को निर्देशित किया था चरित्र अभिनेता सदाशिव अमरापुरकर। तो ये सब नाटक के क्षेत्र में कह सकते हैं थिएटर रंगमंच की दुनिया के बड़े जाने में पहचाने से नाम है, बल्कि यूँ कहें कि दिग्गज कलाकार हैं।
पहचाने बिल्कुल। हाँ।
और इस नाटक की जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं उसके सौ से भी अधिक शो हो चुके हैं।
बिल्कुल। और नाटक टीवी के क्षेत्र में इन्होंने मशहूर अभिनेत्री का जो जो है सुहास जोशी जिनके नाम से हम जानते हैं उनका जो असली वास्तविक नाम है सुहासिनी जोशी है। लेकिन जैसा कि है कि फ़िल्मों में या प्रचलित हो गया ये नाम सुहास जोशी तो उन्हीं के नाम से वो प्रसिद्धि मिली।
प्रचलित हो गया ये सुहास। तो ये लंबा है उसी का छोटा बस है बस और क्या है है ना?
जी हाँ।
कुछ अलग से नहीं है।
<laughs> जी। तो उन्होंने एकालाप नाटक स्मृति चित्रे का भी प्रदर्शन किया था, जो कि लक्ष्मीबाई तिलक की आत्मकथा पर आधारित थी।
हम्म।
इस आत्मकथा को मराठी साहित्य की उत्कृष्ट कृतियों में से एक माना जाता है बुआ जी, जिसका बाद में अंग्रेज़ी में I follow after के रूप में अनुवाद किया गया था। और एक एकालाप होने के नाते सुहास जोशी ने पुरुषों सहित तीन चार आवाज़ों पर उन्होंने काम किया था।
बहुत बड़ी बात है बहुत मुश्किल काम है।
हम्म।
तुरंत बदलना आप अलग से बैठकर कोई अलग स्वर निकालें तो बात ठीक है निकल जाती है अभ्यास करते हैं टेक रीटेक होता है लेकिन एक तो रंगमंच में कोई रीटेक की संभावना नहीं रहती।
जी हाँ। जी।
उसके बाद तुरंत अगर आपने स्त्री स्वर में बोला फिर उसके बाद पुरुष स्वर में बोलना या एक पुरुष स्वर से दूसरे पुरुष स्वर में आवाज़ निकालना बदलाव करना मुश्किल काम है।
बिल्कुल।
तो अपने लंबे थिएटर के बाद अभिनेत्री सुहास जोशी ने कई फ़िल्मों और हिंदी टेलीविज़न शो में भी काम किया। दो हज़ार बारह में उन्होंने खामोशियाँ ये सीरियल भी किया धारावाहिक।
जी। और साथ ही कई बॉलीवुड फ़िल्मों में भी उन्होंने काम किया है, जैसे तेज़ाब है, चांदनी है, जोश है, जो कि फ़िल्में सफल भी रहीं। और उन्होंने मराठी फ़िल्मों में भी काम किया, जैसे कि तू तीथे मी, सत्य आत घरत वगैरह। और अगर इसकी बात करें मराठी फ़िल्म तू तीथे मी की तो उनके काम के लिए उन्हें मतलब इस फ़िल्म के लिए उन्हें कई पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया। इस फ़िल्म को छियालीसवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कारों में मराठी में सर्वश्रेष्ठ फीचर फ़िल्म के रूप में भी चुना गया था।
इस फ़िल्म में अच्छे अभिनय के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए मराठी फ़िल्म फेयर पुरस्कार भी दिया गया। साथ ही इस फ़िल्म के लिए उन्हें स्क्रीन पुरस्कार से नवाजा गया। साथ ही अभिनय के लिए साल 2018 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
और जैसे इन अभिनेत्री की हम बात कर ही रहे हैं तो मराठी थिएटर में उनके योगदान के लिए गंगा जमुना पुरस्कार भी उन्हें दिया गया था और उन्होंने अपने जीवन काल में बुआ जी बहुत सी मराठी फ़िल्मों में भी काम किया है।
हम्म।
जैसे मुंबई, पुणे मुंबई, बोगदा, झिम्मा, एकदा काय एकदा काय जला, जो कि हाल ही में मतलब प्रदर्शित हुई है।
प्रदर्शित हुई है हाँ।
इस तरह उन्होंने कई मराठी धारावाहिक शो जैसे कि प्रपंच, अग्निहोत्र और तू तेवा ताशी जैसे सीरियल में भी वो काम कर रही हैं।
इतना ही नहीं वो शास्त्रीय संगीत में भी प्रशिक्षित हैं। अच्छा इनकी फ़िल्मों की अगर बात करें तो डैडी भी याद ही होगी हमारे साथियों को है ना?
जी।
और तो भाई इसी तरीके से अभिनय की दुनिया में एक जाना पहचाना नाम ऐसे ही चलती है बच्चे होते हैं बड़े हो जाते हैं फिर शादी का समय आ जाता है ऐसे भी चलती है ज़िंदगी है ना?
के साथ। बिल्कुल।
सीधे सीधे भी आगे आगे भी बढ़ती है कोई साथ चले नहीं चले फिर भी समय आ जाता है शादी हो जाती है और जब शादी होती है और कहीं गर्मी में आ जाए तो फिर तो ओहो मज़ा आ जाता है ना?
बिल्कुल। बिल्कुल। अरे क्या कहने, प्राण निकल जाते हैं <laughs> तैयार होते होते।
नहीं नहीं ऐसे हमारे साथी ने लोग बहुत अच्छी अच्छी बात लिख रहे हैं वैसे पता है।
अच्छा।
हम्म मतलब उन्होंने ये लिखा है और ये बिल्कुल सही भी है कि आ, ये जो है दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं शादी समारोह और गर्मियाँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन करें क्या मुहूर्त की बात है लग्न की शुभता का फेर है। भले ही जयमाला के चक्कर में और सारे शादी के मांगलिक कार्यों में देर हो जाए भद्रा लग जाए लेकिन जयमाल अच्छी तरह से होना चाहिए किसी का आशीर्वाद और आशीर्वाद देने का वीडियो छूटना नहीं चाहिए।
हम्म।
अब ऐसे में अभिभावक भी करें तो क्या करें?
बिल्कुल।
सभी मौन ही हो जाते हैं संस्कार की बात है जो दिया वही पाया। तो ये बात बिल्कुल सही है।
हम्म। बिल्कुल और बुआ जी एक श्रोता हैं उन्होंने ये भी लिखा है कि भाई जब तपती गर्मी के शादी समारोह में भाग लेने के दौरान जब बिजली का ट्रांसफार्मर अचानक अत्याधिक लोड रहने के कार्यक्रम के दौरान ही ब्लास्ट करके बंद हो गया और अचानक अंधेरा हो जाने के कारण महिलाएँ और बच्चे चिल्लाने लगे तो दो तीन मिनट के बाद जनरेटर से लाइन तो आ गई लेकिन एक एक सीट ठीक तरह से एसी ठीक तरह से नहीं चलने के कारण सबकी हालत ख़राब हो गई।
हाँ।
<laughs> शादी समारोह में खाना पीना भी ठीक से नहीं हुआ, सारे लोग सज धज कर गए थे लेकिन कान के बगल से रेंगती हुए पसीने के ने सभी की हालत खराब कर दी।
खराब कर दी। तो ये बात बिल्कुल सही है तो थोड़ा सा ख्याल रखें कोशिश करें।
हम्म।
अब आप वही है ना कि शादी का समय है तो आप उसमें ऐसे सादा सूती कपड़ा पहनकर नहीं जा सकते।
हम्म।
लेकिन हाँ फिर भी बहुत सारे ऐसे कपड़े होते हैं कॉटन में भी महँगे भी होते हैं मतलब जो देखने में बहुत समृद्ध लगते हैं लगता है किसी समारोह के लिए उसमें रेशम का काम हो तो आप वो पहन कर जाइए।
हम्म।
थोड़ा सा ख्याल रखिए भले ही एसी हो तो भी रास्ते की बात होती है आप थोड़ा सा रास्ते में से निकल कर उस हॉल तक जाना उन सब में भी बस ठंड लग जाती है ठंड से गर्मी गर्मी से ठंड में मतलब हाल बुरा तो हो ही जाता है ना।
हाँ। जी हाँ बुआ जी और ख़ासकर मेकअप की अगर हम बात करें तो बहुत अगर अ, मेकअप हम कर लेते हैं ना तो हाँ तो वो तब भी ऐसा होता है कि वो मेकअप जो है हमको कहीं ना कहीं परेशान करता है।
हाँ। गॉडी वाला ना।
तो ऐसे में क्या है थोड़ा सा लाइट आप मेकअप करके जाएँ जिससे आपको परेशानी ना हो।
मन्नू बोरिया नहीं केवल आपको परेशानी नहीं होती है वो मेकअप इतना खराब हो जाता है कि सामने वाले को भी परेशानी होती है पता है?
जी।
तो भाई देखो <laughs> शादियों की चर्चा क्या करेंगे?
शादियों की चर्चा करते हैं।
चलते हैं शादी में। ऐसी ऐसी शादी की पूछो मत।
बिल्कुल।
है ना?
बिल्कुल। और बुआ जी एक चीज़ और है ना कि ख़ासकर खाने-पीने का जो बात है गर्मियों में तो ऐसे जो जिनके घर शादी है वो भी इन चीज़ों का ध्यान रखें कि जो गर्मियों में ख़राब होने वाली चीज़ें हैं, जैसे दूध है, दही वगैरह है, दूध से बनी हुई चीज़ें हैं, तो उन्हें फ्रिज पे रखें और समय पर ही निकालें।
हम्म। हाँ। तो भी मुश्किल तो हो ही जाती है, क्योंकि पार्टी जो होती है वो कम से कम दो तीन घंटे के लिए तो चलती ही है ना।
हम्म।
तो ऐसे में संभावना रहती है बिगड़ने की। तो फिर बात है, आती है कि ऐसी जगह ना रखें जहाँ के खाने का सामान जहाँ रखा है वहाँ बहुत गर्मी हो, वहाँ का जो तापमान है उसको नियंत्रित रखें।
हम्म।
ये तो हो गई कि जो मेज़बान है वो ध्यान रखें इन सब चीज़ों का, लेकिन भाई आपके खाने पीने का क्या? आप जब गए हैं तो आप भी तो नियंत्रण में खाइए, है ना?
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल बुआ जी और ख़ासकर गरिष्ठ और जो बहुत ऑयली खाना है वो खाने से बचें ताकि आपकी मतलब आपकी शादी में जो आप एंजॉय या आनंद करने गए हैं आप बीमार ना हो और अपने बच्चों का भी ख्याल रखें और बूढ़ों का भी ताकि हाँ, कई बार ऐसा होता है ना कि बच्चे आइसक्रीम पे आइसक्रीम खाए जा रहे हैं और पता चल रहा है दूसरे दिन से बीमार।
हाँ। जी। हम्म। ख्याल रखें। हम्म।
तो मतलब शादी की जो भी तैयारी आपने की है, खुशी आपने आपको जो है वो धरी की धरी रह जाएगी।
हाँ। खुशी थी वो बस हाँ। जी हाँ। वैसे हमारे साथी लिख रहे हैं कि रोचक विषय गर्मी की शादियाँ। बचपन में इस गर्मी का बेहद इंतजार रहता था क्योंकि परिवार में शादी होती थी, इन्हीं गर्मी की छुट्टी के दिन छुट्टियों में हम जाते थे। पर अब गर्मी की शादियाँ, उफ, मई के शुरुआत में बहू के मायके में शादी थी। इस बार पटना में इतनी गर्मी और उतनी ही शादियाँ, होटल में शादी थी। बारात होटल के बाहर आ गई, इतनी गर्मी थी कि एसी हॉल से निकल कर बाराती को स्वागत करने के लिए कोई जा ही नहीं रहा था। अंत में मेजबान ने सब बड़े लोगों से कहा कि चलिए बाराती आ गए हैं, तो कुछ लोग उठकर गए। बहुत ज़्यादा भीड़ होने पर ऐसा लगा कि एसी भी थक गया है। शा, शादी तो अच्छी तरह निपट गई पर आधे से ज़्यादा घर बीमार पड़ गया। और पुणे और बिहार की गर्मी में ज़मीन आसमान का अंतर है, बच्चे भी यहाँ आकर बीमार पड़ गए। समधन ने तो तौबा कर ली कि भाई गर्मी में किसी की शादी की डेट नहीं रखेंगे। तो भाई लेकिन बात तो वही है कि ये सब हो जाता है। अगर शादी है भी तो हमें लगता है कि फिर थोड़ा सादगी से उसको करें, कुछ आयोजन कम कर लें, जल्दी में निपटा दें।
हुँ। हुँ।
और फिर लोग भी अगर इस बात का ख्याल रखेंगे कि नहीं हम हल्के हल्के ही कपड़े पहनेंगे तो सभी लोग वैसा पहनेंगे तो अच्छा लगेगा। कम से कम रंगों का जो चुनाव है हम वो ध्यान से करें कि हल्के रंग हो तो थोड़ा आंखों को भी राहत मिलेगी, शरीर को भी आराम मिलेगा, है ना?
हाँ। बिल्कुल बुआ जी, ये तो बात हो गई हमारी, लेकिन जो दूल्हा और दुल्हन होते हैं, उनकी भी अगर हम बात कर लें क्योंकि उन्हें तो अलग से दिखना है, अच्छा दिखना है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर जैसे कि दुल्हन की हम बात करें तो दुल्हन भी अगर बहुत चटक रंग ना पहने, हल्के रंग पहने, तो भी कहीं न कहीं कहते हैं कि गर्मियों से थोड़ा बचा बचाव किया जा सकता है और नेचुरल मेकअप अगर करें, बहुत ज़्यादा लीपा-पोती ना करें दुल्हन को भी, तो भी वो अ अ, कहना चाहिए सहायक रहेगा गर्मियों में।
हाँ। हाँ, बिल्कुल बचाव हो सकता है। हाँ। हम्म। अच्छा लगेगा, सहायक भी रहेगा, उसको भी अच्छा लगेगा और कहीं ना कहीं देखने वाले को भी अच्छा लगेगा।
बिल्कुल। जी।
क्योंकि आप बहुत जब भड़कीली चीज़ें ऐसी गर्मी में देखते हैं तो खुद भी बहुत तकलीफ होती है। मतलब भले ही आप सुकून में हो लेकिन देख के लगता है अरे ये कैसे जी रहे हैं ऐसे, है ना, होता है।
<laughs>
तो ऐसे ही लड़के के लिए भी है कि अगर रिसेप्शन है या बारात लग चुकी है तो आप शेरवानी उतार के सिल्क का कुर्ता डाल लीजिए, हल्का पजामा कुर्ता पहन लीजिए।
हाँ।
और अगर आपने अच्छे ढंग से उसमें थोड़ी सी भी कढ़ाई वाला पहना है तो वो उतना ही भारी और अच्छा लगेगा, है ना?
अच्छा लगेगा, दिखने में भारी लगेगा लेकिन आपको हल्का महसूस होगा।
हाँ हाँ। आपको हल्का महसूस लगेगा।
बिल्कुल।
फिर बार बार हम कह रहे हैं भाई देखने वाले का भी ख्याल रखिए, उसको भी हल्का लगना चाहिए <laughs> नहीं तो वो खाना नहीं खा पाएगा, है ना? भाई देखो दूल्हा दुल्हन जो है ना वो तो दिख ही जाते हैं, सबकी निगाह उन्हीं पर रहती है, तो अब अलग से दिखना क्या, लेकिन हाँ अब जब गर्मी में शादी की है तो उसी तरह से आपको सजना संवरना पड़ेगा।
बिल्कुल, जी। हाँ। बिल्कुल और अ, एक हमारे श्रोता भी लिख रहे हैं बुआ जी, वो वो लिख रहे हैं कि एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए बस या किसी अन्य साधन का इंतज़ाम करना पड़ता है शादियों में अ, जो कि 40 से 45 डिग्री टेम्परेचर में इधर से उधर सफ़र करना काफ़ी बड़ा मुश्किल काम है।
तो हम्म क्या? हाँ,
इस युग में गर्मी के मौसम के लिए AC bus, AC train, AC car, टैक्सियाँ भी उपलब्ध हैं, लेकिन उनके लिए एक्स्ट्रा चार्ज लगता है। लेकिन टैक्सियाँ सड़क पर चलती हैं, टैक्सी अंदर आनंद है और टैक्सी हाँ, और टैक्सी के बिल्कुल गेट खोलते ही बाहर गर्मी अपना विकराल रूप जारी रखे हुए है।
टैक्सी के अंदर आनंद है। हाँ हाँ, बिल्कुल सही बात है। ये जो स्वरूप आपने पूरा वर्णन कर दिया कि ये बात बिल्कुल महसूस होती है, तो इस बात का ख्याल रखें कि आप कहाँ जा रहे हैं, कितनी दूर जा रहे हैं, वहाँ पर कितनी गर्मी है, तो इन सब चीज़ों का भाई ध्यान तो रखना ज़रूरी है।
जी। हुँ।
खाने पीने की वस्तुओं पर विशेष ध्यान रखना पड़ता है। उसके लिए इन्होंने देखो ये भी लिखा है कि एक्स्ट्रा निगरानी करनी पड़ती है क्योंकि गर्मी में भोजन जल्दी ख़राब होने की संभावना रहती है।
हुँ।
तो अगर संभावना तो रहती है, लेकिन आप थोड़ा सा सजग भी रहें कि खाने से पहले देख लें कि सचमुच में बिगड़ तो नहीं गया है।
हुँ। हाँ, भई हँसने-हँसाने की रात तो होती है।
हम्म, शादी ब्याह की ना।
बिल्कुल और सजावट की अगर हम बात करें बुआ जी, तो अ, जिनका घर है जैसे बहुत से फंक्शन होते हैं ना, श हल्दी है बिल्कुल, हल्दी है, संगीत है और मेहंदी है।
हाँ। हाँ, छोटे बड़े भी होते हैं। हाँ। हाँ।
तो इस तरह से अगर आप घर पे ही फंक्शन अगर आप कर रहे हैं, तो ये ध्यान रखें कि अ, जो सजावट आप कर रहे हैं वो भी बहुत हल्की-फुल्की ढंग से करें। जैसे कि अ, बहुत महँगे-महँगे फूल ना लें अ, ज हाँ, केले के पत्ते जैसे अ, आम के पत्ते।
अच्छा, अब केले का पत्ता तो हमारे साथी कहेंगे बहुत भारी होता है, तुम कह रही हो हल्के हल्के।
हाँ जी, गेंद जो ऐसे प चीज़ें जो अ, जल्दी मुरझाए ना, ना काफ़ी समय तक चले, तो वो क्या है कि अगर आपने सुबह से स सजावट कर दी है तो रात तक वो चले, है ना?
हाँ
तो ऐसे नाज़ुक हाँ।
बिल्कुल, बहुत नाजुक फूल होंगे तो इस गर्मी में परेशानी हो जाएगी और फिर वो वही है कि खूबसूरत लगने के बजाय ख़राब लगने लगेंगे, लगेगा मुंह चिढ़ा रहे हैं आपको।
परेशान हो जाएगी, बिल्कुल। हुँ। <laughs> जी।
तो इस बात का ख्याल रखें। सजावट की बात जैसे है, उसके संग संग जो खुद सजावट की बात होती है, जो हम जा रहे हैं जिसमें शरीक हो रहे हैं या दुल्हन की बात करें तो भी थोड़े से गहने हैं ना जो बहुत भारी भारी जो होते हैं, जो वाकई वज़न में भी जो भारी होते हैं, देखने में भारी होते हैं, उनकी जगह हल्के हल्के रखेंगे तो अच्छा है।
हुँ। हाँ। हाँ, जो <laughs>
उनमें भी जैसे मोती आदि का अगर हम इस्तेमाल करें तो आपको भी ठंडक देंगे और देखने वाले को भी सुकून देंगे, है ना?
बिल्कुल, ऐसे गहने बुआ जी जो ऐसे घ गले में, हाथ में ना चिपके ना हों अ, जिसे पसीना आए फिर वो अ, आपको परेशान करता रहे।
हाँ, चिपका रहता चोकर, हाँ हम्म। जी।
तो ऐसे हल्के-फुल्के गहने पहन पहना जा सकता है ना?
हल्के फुल्के पहने और उसके संग संग जैसे कि हमने बताया मोती का है, उसका भी सेट अच्छा अच्छा आता है।
हुँ।
हल्के रंग के भी आते हैं आजकल, पोल्की है जैसे कि पारदर्शी जो स्टोन्स आते हैं उनके आते हैं, या जैसे गजरा आदि भी जो होता है ना वो उस तरीके के फूल वाले भी आते हैं, वो शोलावुड के बनते हैं, वो बहुत हल्के होते हैं, जो जैसे कि बंगाल में ना जिसके मुकुट आदि बनता है तो उसके भी गहने बन के आते हैं, तो वो भी पहन सकते हैं, सुंदर लगता है।
जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी। अच्छा। हाँ, हाँ।
तो इस तरीके की चीज़ों का ख्याल करें, क्योंकि आ, कुछ तो होते हैं जैसे कि कागज़ के ऊपर कपड़े लगा के गहने बनते हैं, तो अगर आप उसमें शरीक हो रहे हैं तो इस तरीके के गहनों का बड़े अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
फिर गहनों के चयन की बात हो गई तो खान पान की अगर हम बात करें तो उसमें भी तो कुछ चीज़ों का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है, है ना।
जी, जैसे कि अ, ज़्यादा से ज़्यादा आप जो पेय प पदार्थ होते हैं ना, जैसे कि नींबू पानी है, छाछ है, लस्सी है, तो इस तरह के आइटम जो हैं वो ज़्यादा रखें और खुद भी ये ध्यान रखें जो अ, शादी समारोह में जा रहे हैं कि वो भी ये ध्यान रखें कि वो इस तरह की चीज़ें ज़्यादा खाएँ और अपने आप को हाइड्रेट रखें, मतलब पानी पीते रहें।
हम्म। ज़्यादा रखें जिन्हें खा रहे हैं। हम्म। हम्म। बिल्कुल सही बात है।
काम-काज के दौरान भी हाँ, जो घर के लोग हैं, जिनके घर शादी है वो भी और जो उनके घर गए हैं वो भी, कि इस तरह के शरबत, पानी, नींबू का रस इस तरह का पीते रहें गर्मियों में ताकि अ
दौरान, हाँ बिल्कुल। शरीर में आपके इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस जो है वो बराबर रहे।
ब जी।
इसके संग संग एक बात और है कि बराबर नहाते भी रहें, केवल ऐसा नहीं कि अंदर से हाइड्रेट करें, बाहर से भी चेहरे को कम से कम नहीं तो बाहर से धोते रहें, स्प्रे करते रहें, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है, कहीं ना कहीं जो है राहत मिलती है, है ना।
हुँ। जी। हाँ, हाँ।
तो इन सब चीज़ों का ख्याल रखें, मतलब बार बार अगर मुंह धोते रहेंगे, हाथ धोते रहेंगे, पैरों को तलवों को धोते रहेंगे तो शरीर का तापमान जो है वो अगर आप पूरा नहाने की व्यवस्था नहीं हो पा रही है तो कम से कम इतना कर लें, है ना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, बिल्कुल।
एक बार तो नहाएंगे ही, लेकिन जैसे कि अगर शाम आदि को अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको जगह नहीं मिल रही है तो कम से कम अपने शरीर को गीले कपड़े से पोंछ लें, चेहरे को बार बार धो लें। तो इस सब चीज़ों का ख्याल तो भाई आप ही को रख। भाई देखो ऐसा है ना कि हमारे साथी लोगों की एक बात तो तारीफ़ करनी पड़ेगी मन्नू बहुरिया कि एक तो हमारे सभी साथी हिंदी में लिखते हैं अपनी बातें, बहुत कम लोग होते हैं जो अंग्रेज़ी में लिखते हैं, तो कहीं ना कहीं आप हिंदी इतनी अच्छी लिखते हैं कि देखकर बड़ा अच्छा लगता है, बहुत प्यार आता है।
जी। <chuckles> हुँ, हुँ। जी। जी।
और बातें भी ऐसे ऐसे आयाम निकाल कर लाते हैं जिन बिंदुओं पर हमारा ध्यान भी नहीं जाता है।
हुँ, हुँ।
जैसे ये लिख रहे हैं कि गर्मी की शादियों में मज़ा और सज़ा दोनों होती है, यही सज़ा यादों में आकर आगे जाकर मज़ा बन जाता है।
जी।
तो ये बात बिल्कुल सही है कि आज जो सज़ा आपको लगती है वो जैसे आज हम लोग बात कर रहे हैं, जो लोग भी बात कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं उसमें मज़े ले रहे हैं कि ये हुआ था वो हुआ था।
क्या बात है! हाँ। जी।
तो भाई जब गुजरता है तब तो सज़ा लगती है, लेकिन बाद में मज़ा भी आता है, तो उस सज़ा को ऐसे ही गुजार दें, है ना।
<chuckles>
लेकिन भाई इसीलिए तो हमारे साथी कह रहे हैं कि शादी रोज तो होती नहीं, एक ही रात के लिए कपड़े उतार दिए जाएँ।
हम्म।
अरे बहुत होगा तो गर्मी न रख सर्दी में मुहूर्त तलाश कर ले। और शादी की शोभा दूल्हे से और वो भी फटीचर नज़र आए ना बाबा ना ये सब नहीं होगा हाँ। तो भाई इन्होंने तो ऐलान कर दिया है।
<laughs> नहीं बात तो कहना चाहिए हाँ सही भी है कि
सही है ना? अब तुम बताओ तुम पहले अभी कुछ कह रही थी अभी कुछ कह रही हो?
<laughs> नहीं नहीं बुआ जी हम अभी भी यही कह रहे हैं कि दूल्हा तो जैसे आपने कहा भी था कि दूल्हा तो दूल्हा नजर आ ही जाता है ना?
हम्म। हम्म। जी।
तो कपड़े ऐसे पहने जो दूल्हे या दुल्हन या जो भी है गर्मियों में खासकर जो आपको आरामदायक लगे बस यही कहना है।
जी।
और
और देखो एक बात है कि बहुत तरीके के कपड़े होते हैं जैसे इन्होंने कहा फटीचर ऐसा नहीं है।
हाँ। हम्म।
जो कपड़े हल्के होंगे जो मतलब गर्मी कम देंगे वो भी देखने में बहुत खूबसूरत लग सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
यहीं पर आपकी एक कहते हैं ना कलात्मकता है कि आप कि, किस तरह से अच्छे से लगे हाँ चुनाव करें उनको किस तरह से रखें कैसा बनाएँ उनकी कोई डिज़ाइन ऐसी कर लें कि अच्छा लगे।
हम्म। कपड़ों का चुनाव करते हैं। हम्म।
तो कुछ इस सारी चीज़ें हैं ये एक चुनौती की तरह है जो आपको और हो सकता है कि अन्य समय की तरह की अपेक्षा और अच्छा दिखाए।
हम्म।
सर्दी में तो पूरा आपने कोट पैंट पहन लिया क्या सब एक से ही लगते हैं है ना? ऐसा भी तो होता है।
<laughs> जी।
सारी तो मज़ा इसी में है कि आप इसमें कैसे अलग भी दिख सकते हैं और अपना मज़ा भी लूट सकते हैं है ना?
हम्म बिल्कुल बुआ जी और एक श्रोता हैं उन्होंने लिखा भी है कि अ, उन्होंने अपने घर की बात कही है कि मेरे घर में अभी अ, एक भतीजी की शादी हुई बस गर्मी में यही विचार आया कि सभी को एसी कोच रूम खाने की व्यवस्था सभी कार्य मुहूर्त पर संपन्न हो जाए सबका फोटो हो विशेषतः जो घर में बुजुर्ग हैं वे प्रसन्न होकर आशीर्वाद देवें उनका सभी काम समय पर हो उनको पूरी सुविधा उपलब्ध हो।
हम्म। हाँ।
इन सब बातों का बहुत ध्यान रखा सभी ने। सभी कार्यों के लिए मुझे लगता है कि योजना बनाकर ही किया जाए तो बेहतर है।
बिल्कुल क्या बात है बिल्कुल सही बात है। ऐसे ही हमारे साथी बहुत सारी तारीफ़ लिखते हुए ये बता रहे हैं कि प्रस्तुति की जितनी सराहना करें आप कहेंगी तो ये तो ज़्यादा हो गया। ये कह रहे हैं आपका कार्यक्रम सखा भी सुनते हैं हम सभी आप सबके प्रस्तुति की कितनी सराहना करते हैं आप कहेंगे ये तो ज़्यादा हो गया। शादी में जाने का मौका तो लगभग सबको मिलता है आजकल नहीं कहीं ना कहीं ज़रूर। ये सीज़न ही वही है पर आजकल का खाना बड़ा ही रासायनिक चीज़ों का मिलकर बनाया जाता है जो कि स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक है और ये सुपाच्य भी नहीं है। हमें कम खाना चाहिए बचना चाहिए। जाड़ा में जो शादी का कार्यक्रम होता है वो अच्छा लगता है। जम के खाइए नाचिए कूदिए जितना भी पसीना हो नहीं आता है ना?
हम्म।
आजकल तो गर्मी और पसीने से परेशान हो जाते हैं। हम बुज़ुर्गों को तो बहुत बचकर खाना पीना करना पड़ता है।
हम्म।
तो भाई करिए भी इस बात का ख्याल रखिए। भाई हम तो यही चाहते हैं कि स्वस्थ मस्त रहें है ना?
<laughs> बिल्कुल और एक श्रोता ने ये भी लिखा है कि आमतौर पर लोग गर्मियों में शादी करने से कतराते हैं क्योंकि ये दोनों पक्षों के लिए महँगी और परेशानियों से भरी होती है।
हाँ।
गर्मियों में खाने पीने की चीज़ें जल्दी ख़राब होती हैं और शादी में वैसे भी हर रस्म पूरी होते होते खाने में देर तो हो ही जाती है।
जी। जी।
बारातियों और मेहमानों के लिए वातानुकूल कमरे या कूलर का खर्चा उठा पाना कन्या पक्ष के लिए अनावश्यक रूप से बोझ बन जाता है।
बिल्कुल।
पसीने और चिपचिपाहट से महंगे कपड़ों की दुर्गति होती है, सो अलग। ऐसे में गर्मी के कारण बच्चों और बुजुर्गों की तबीयत खराब होने की संभावना प्रबल रहती है, जिससे शादी के उत्सव का मजा जो कहना चाहिए किरकिरा हो जाता है।
जी। तो देखो भाई बात वही है कि शादी होगी ही मुहूर्त अगर निकला है और भी बहुत सारे कारण होते हैं कोई विदेश जा रहा है किसी की नौकरी का मामला है तो कुल मिलाकर शादी कुछ लोगों को भाई लगता है बच्चों की छुट्टी इस समय रहती है तो शादी होती रहती है और इसको नहीं टाला जा सकता। अब ज़रूरत इस बात की है कि हम कैसे जितनी हम लोगों ने बिंदुओं पर बात की है जो बिंदु हैं उनको ख्याल में रखते हुए खाया जाए पिया जाए कपड़े पहने जाए है ना?
हम्म। कैसे? बिल्कुल। बिल्कुल और इस शादी को कैसे अ, कहना चाहिए एंजॉय किया जाए, बिल्कुल खुशनुमा बनाया जाए।
खुशनुमा बना सकता हाँ। जी।
जी।
कथा सुधा, कहानियों का दरिया।
लहरों में गोते लगाएँगे कभी हंसेंगे तो कभी आँखें नम कर जाएँगे।
कभी परिवार तो कभी सामाजिक सरोकार की बातें होंगी।
क्या करेगा रेलगाड़ी?
उसमें बैठकर बड़ी दूर जाएँगे। हम भी जाएँगे चुनी को भी ले जाएँगे।
और अपनी ताई को नहीं ले जाएगा?
ताई को नहीं ले जाएँगे। ताई हमें प्यार नहीं करती।
अपने ताऊ जी को ही ले जा मेरे ऊपर दया रख।
ताई बचाओ गिर रहा हूँ मैं।
बेटा मनोहर मैंने तुझे नहीं बचाया।
सुनिए ऐसी ही कुछ कहानियाँ।
हर सोमवार दोपहर तीन बजे कार्यक्रम SAKHI SAHELI में कथा सुधा।
हाँ बुआ जी तो हाँ, जैसे कि ये जी।
पहले जो तुमने गीत सुनाया था ना जैसे धीमा धीमा था ऐसे ही शादी होनी चाहिए गर्मी में ऐसे ही ठंडा ठंडा खाना ऐसे ही सुकून भरा सब कुछ होना चाहिए।
<laughs> जी।
गानों का भी बहुत प्रभाव पड़ता है पता है वहाँ जो गीत बजते हैं ना वो भी जब बड़े तड़क भड़क वाले होते हैं तो दिक्कत हो जाती है।
हम्म हम्म, हम्म, जी।
खैर चलो तो ये तो हो गई गर्मियों की शादी की बात।
जी।
अब
अब हमारे श्रोताओं ने बहुत सारी बातें लिखी हैं, कामकाजी महिलाएँ और घर में कैसे संतुलन बनाएँ, क्या-क्या करें, तो उन्होंने बहुत सारी बातें लिखी हैं।
हाँ।
एक श्रोता लिखते हैं कि कामकाजी महिलाएँ दोहरी भूमिका निभाती हैं घर और बाहर ऑफिस की, लेकिन अगर उनकी दिनचर्या सही है, अर्ली मॉर्निंग उठती हैं तो घर के सभी काम व्यवस्थित करके वो नियत समय पर अपने कार्य स्थल पर भी पहुंच सकती हैं और उन्हें कोई तनाव भी नहीं रहता।
ये बात बिल्कुल सही है। घर स्वरूप गृह की अवधारणा ही कुशल गृहिणी पर आधारित है। तात्पर्य गृहिणी की कुशलता जिस घर में उसके कौशल्य के साथ बसी रहती है, उस घर के हर सदस्य की ही कुशलता बनी रहती है। फिर देशो ही द्विध भूमि रात भूमि रातुरश्च के हिसाब से जैसे देश चलाने के लिए गृह मंत्री होता है, उसी प्रकार घर चलाने के लिए कुशल गृहिणियों को गृह मंत्री कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी।
क्या बात है।
लेकिन संपत्ति, सारा माहौल ही बदल गया है। गृहिणियां हवाई जहाज और ट्रेन चला रही हैं और हवाई जहाज उड़ाने वाले घर और होटल संभाल रहे हैं। तो भाई होटल तो पहले भी वही संभालते थे, आप ही लोग संभालते थे भाई साहब, ऐसा नहीं है कि पहले कोई स्त्री चलाती थी, बल्कि आज स्त्रियां भी होटल संभाल रही हैं।
जी। हम्म।
देखो चलते चलते ही तो ये हो गया ना कि हम बहनें जो हैं घर के बाहर निकल आए। वैसे हमारे साथी ये भी लिख रहे हैं कि भारत में महिलाओं का स्थान कुछ साल पहले तक घर परिवार की चार दीवारी तक ही सीमित माना जाता था। शिक्षा के प्रचार और प्रसार से देश में शिक्षित महिलाओं की संख्या निरंतर बढ़ने लगी। महिलाएं परिश्रम नौकरी करने लगी और इस प्रकार कामकाजी महिलाओं का एक नया वर्ग उभर कर सामने आया।
हम्म, और एक श्रोता ने ये भी लिखा है, मतलब उन्होंने अपनी बात लिखी है कि हम पति पत्नी दोनों सरकारी सेवा से जुड़े हुए थे। मेरी ड्यूटी राउंड जो थी वो हाँ, राउंड ओ क्लॉक सुबह दोपहर रात ऐसी रहती थी।
राउंड द क्लॉक होती थी, सुबह दोपहर रात ऐसे रहती थी, शिफ्ट वाली होगी। हाँ
हाँ, और श्रीमती जी की फिक्स समय हुआ करता था। हमारे लोकल अधिकारी ड्यूटी समय एक दूसरे के साथ बदलने की सुविधा देते थे, वो बड़ा फ़ायदेमंद रहा था। तो मैं ड्यूटी के साथ घर परिवार संभाल संभाल में भी संभालने में काफ़ी मदद कर सकता था।
तो भाई देखो ये वाली बात है ना कि आ, कामकाजी महिलाएं जो हैं हमारी बहनें हैं वो तो काम कर रही हैं, कोशिश करती हैं कि घर और परिवार के साथ साथ जो हमारा कामकाज का स्थल है, कार्य का स्थल है, उसमें भी हम सामंजस्य रखें।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन भाई जब दो चीज़ की बात आती है तो पति भी अगर सहयोग दे देता है तो चार चांद लग जाता है, नहीं तो फिर वही चीज़ बोझ बन जाती है ना।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल, और मुझे लगता है बुआ जी की जैसे कामकाजी जो महिलाएं हैं जो बाहर भी जाके काम कर रही हैं, तो उन्हें जैसे घर के जो सदस्य हैं, जैसे आपकी अगर सास हो गई, ननंद हो गई, तो उनसे भी अगर मदद वो लेती हैं तो उसमें वो हिचकिचाए ना, ना तो मदद ली जा सकती है घर के कामों के लिए।
हाँ बिल्कुल, लेकिन सामने से भी तो तैयार होना चाहिए ना, दोनों तरफ खाली बात है, ऐसे कह दोगी तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। हमारे साथी ये भी लिख रहे हैं कि बिना वेतन बिना छुट्टी घर परिवार संभालने वाली हर महिलाओं को वंदन करते हैं। प्राइवेट या सरकारी कार्य कार्यालय में कामकाज संभाल रही महिलाओं को दफ्तर से छुट्टी तो मिल सकती है, लेकिन घर में नहीं।
हम्म।
पति पत्नी जब दोनों नौकरी में जुड़े हों तब महिलाओं को घर संभालने की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। हर पति को अपनी पत्नी को घर काम में सहयोग देने में ही समझदारी है।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात कही इन्होंने।
हम्म, बात बात है कि भाई सच बात है ये बताइए, है ना, ऐसा ना हो कि सिर्फ ये जो है ना कुछ शब्दों में ही सिमट कर ये बातें रह जाएं, तो ध्यान दे, है ना।
बिल्कुल, और एक हमारे श्रोता है, उन्होंने लिखा है कि ये परिस्थिति जो होती है पहले के समय में किसी किसी घर की कहानी थी और आज ये हर घर की कहानी है।
हाँ हाँ हाँ।
अगर हम अपने समय की बात करें तो स्थिति आज की तुलना में बदतर कह सकते हैं, क्योंकि हर काम के लिए नौकरानियाँ जो मतलब मेड हुआ करती थी, हाँ काम वाली हुआ करती थी, ना ही उस समय गैस के चूल्हे थे,
काम वाली, हाँ।
जी।
घर की मलिका को सुबह सुबह स्टोव पर चाय से लेकर सबके टिफ़िन तैयार करके हाथ में थमाने तक अपनी चाय का घूंट लेना भी नसीब नहीं होता था।
हाँ, ये बात तो है।
पहले मेरी माताजी इस भूमिका में थी, फिर पत्नी ने ये रोल निभाया और खूब निभाया। आज की बहुएं भी कमा रही हैं, लेकिन उनके हर काम के लिए नौकरानियां उसी प्रकार हाजिर रहती हैं जैसे कि पटना पटरानियों की सेवाएं रहा करती थीं।
क्या बात है।
<laughs> बस पैसे की बरसात होती रहनी रहनी चाहिए। एक बात जो हमने सीखी वो आज की पीढ़ी नहीं सीख पा रही है। घर की महिलाएं घर बाहर दोनों देखती थीं तो घर के बाकी सदस्य भी अपने काम अपने आप करना सीख गए, जैसे कपड़े धोना, दूसरे दिन के लिए प्रेस करके रखना आदि।
जी।
मैं आज भी घर के छोटे मोटे काम आराम से कर लेता हूँ क्योंकि आदत में है।
हम्म। हम्म, ये बात बहुत सही कही कि जो आज बदलाव की ज़रूरत है वो तो और होनी चाहिए, क्योंकि वो तो बात समझ में आ गई कि हाँ बहनें आगे निकलने लगी, बहुत कुछ करने लगी, लेकिन क्या हम उसके लिए तैयार हैं या पूरा माहौल तैयार है, घर के और सदस्य तैयार हैं?
हम्म।
सिर्फ भाइयों की बात नहीं है इसमें, और बहनों की बात है जिनके काम थोड़ा अलग ढंग के हैं, किसी के ज़्यादा बहुत मुश्किल वाले होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, हमें देखना होगा कि किसको, किसके पास कितना काम है या उसके पास क्षमता कितनी है।
जी।
काम भले ही कम है लेकिन वो नहीं कर पाती, शारीरिक या कुछ थक जाती हैं या कुछ और तरीके की उनकी दिक्कत है।
हम्म।
तो इन सारी चीज़ों को हमें पूरे परिवार की जब बात आती है तो परिवार की तरह पूरा लेकर चलना चाहिए, है ना।
लेकर चलना चाहिए, बिल्कुल।
किसी को भी अगर हम आ, हमारे रिश्ते में है, परिवार में है सदस्य, तो उसकी जो भी कमियां हैं, खूबियां हैं, उन सब के साथ उसको स्वीकार करना चाहिए ना।
बिल्कुल। और बुआ जी एक जो बात है, ख़ासकर जो बच्चे होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं बोलना चाहिए कि वो अकेला महसूस करने लगते हैं, ख़ासकर जब वो अगर परिवार नहीं है साथ में और सिर्फ पति पत्नी ही है घर पे, तो ऐसे में क्या है, जो महिलाएं हैं, जो ख़ासकर पुरुष भी, जब वो ऑफिस से लौटें तो बच्चों से बैठकर बात, दिन भर की जो दिनचर्या है उनकी, उस विषय पर बातें करें कि उन्होंने दिन भर क्या किया, और जब भी आपको छुट्टी मिले तो उनके साथ बाहर घूमने ज़रूर जाएं।
हाँ। हाँ। जी। हम्म। हाँ। ज़रूर जाएं, ये तो बात हो गई, लेकिन हम बात बहनों की कर रहे थे।
हम्म।
हमारे एक साथी ने बहुत अच्छी बात लिखी है कि कामकाजी महिलाएं सभी तरह की होती हैं, कुछ दूसरे के घरों के बर्तन, कपड़े, झाड़ू पोछा अन्य काम करती हैं, वो इन्होंने लिखा निम्न श्रेणी में आती हैं।
हम्म। हम्म।
ये तो अपने अपने मानने की बात है भाई, हम सहमत नहीं हैं। कुछ मध्य श्रेणी में जैसे ऑफिस या स्कूल कॉलेज में नौकरी करती हैं, कुछ उच्च श्रेणी में आती हैं जिनका अपना खुद का व्यवसाय होता है, जो ब्रांड भी होता है।
हम्म।
बात आती है काम के साथ घर की, तो निम्न श्रेणी की महिलाएं अपने घर में खाना बनाकर बच्चों को पढ़ने भेज कर निकलती हैं। मध्यम वर्गीय महिलाएं उस आश्रित होती हैं, उन्हीं महिलाओं के आश्रित होती हैं। एक दिन या आए तो मूड ख़राब हो जाता है एक दिन वो ना आए तो फिर ऑफिस में देर देर हो जाती है।
हम्म।
घर के काम बच्चों और पति को स्कूल और ऑफिस भेजना, टिफिन लगाना, उफ। लेकिन उच्च श्रेणी में ये परेशानी नहीं होती, उन्हें दूसरी चिंता होती है।
हम्म।
लेकिन सभी कामकाजी महिलाओं को सलाम कि वे दोहरी भूमिका निभाती हैं। तो भाई देखो ऐसा है ना कि श्रेणी की जहाँ तक बात है ये सब अलग अलग तरह के काम हैं।
हम्म। हम्म।
और एक बात और है कि ये जो किसी से हम काम करवाते हैं, मदद लेते हैं, वो कहीं ना कहीं ज़्यादा सिर दर्द बन जाता है जब वो नहीं आती हैं, है ना।
हम्म। <laughs>
अगर हमें मालूम होता है तो हम उसी तरह से इंसान काम करता है, अपनी दिनचर्या वैसी ही बनाता है।
हम्म। जी।
तो काम सभी को दिक्कत लगती है, सभी को हल्का लगता है, ये अपनी सोच की बात है।
बिल्कुल।
और फिर बात आती है बार बार कि किस तरह से सदस्य जो हैं हमारे परिवार के आ, मदद कर रहे हैं और कैसा माहौल है घर का, है ना।
बिल्कुल। और ख़ासकर जब जो काम पे जा रहे हैं उनको पता है कि किस समय से किस समय वो बाहर हैं, तो इस तरह से अगर वो अपने पूरे दिनचर्या की एक लिस्ट बना लें और समय के अनुसार वो काम करें तो मुझे नहीं लगता मतलब ऐसा नहीं होता कि हाँ काम हो सकता है आराम से।
जी। हम्म। हाँ। मतलब काम हो जाएगा फटाफट।
<laughs> मतलब घर पे भी आप दे सकते हैं।
हाँ।
और एक जो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है बुआ जी की घर की परेशानियों को और ऑफिस की परेशा परेशानियों को वहीं छोड़ के आए और घर की परेशानियों को घर पे छोड़ के जाएं।
जी। भाई देखो ये इतना आसान नहीं होता, हम बिल्कुल सहमत नहीं है।
तो
मन्नू बहुरिया तुम कह तो देती हो बड़े मजे से, खुद भी आती हो तो कैसी परेशान रहती हो, चेहरे से पता चल जाता है।
<laughs>
अब लाख दिखाओ, लेकिन भाई देखो ऐसा होता नहीं है।
हाँ, लेकिन कोशिश तो की जा सकती है, क्योंकि क्या होता है कि जब आप घर पे जाते हैं, आपके बच्चे, आपके पति आपका इंतज़ार करते रहते हैं और आप परेशान, अ, कहना चाहिए आपका चेहरा उतरा हो, तो उन्हें भी कहीं ना कहीं दुख होता है।
लेकिन कोशिश। हम्म।
और
तो ठीक है, दुख मिल बांट के निकाल लें अपना समय और क्या।
<laughs> हाँ।
मतलब ठीक है, देखो तुम बिल्कुल सही कह रही हो कि वैसे तो छोड़ कर जाए, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ज़्यादा हो गया, ऐसा हो गया कि आप नहीं छोड़ पा रहे हैं, आप उसमें असमर्थ हैं, तो फिर परिवार की जिम्मेदारी आती है कि ठीक है आज अगर आप थोड़ा सा परेशान हैं तो किसी तरह से उनको खुश किया जाए, या थोड़ी परेशानी उनके सुनने से वो खुश हो जाती हैं तो वो करा जाए।
हम्म। हाँ। हम्म।
ये इस मामले में तो देखो भाई, या पति हो चाहे पत्नी, जो भी अगर इस तरह से परेशान होकर आ रहा है या काम पर नहीं गया, केवल ऐसे ही किसी काम से बाहर होकर आया है और परेशान है, तो ये घर के सब सदस्य की जिम्मेदारी है कि उसका वो तनाव दूर करें।
हम्म। हम्म।
देखो हमारे साथियों ने रायता वायता भेजा है, कुछ कुछ और भी चीज़ें भेजी है, कर्ड राइस भेजा है, बहुत आसान है, लेकिन आम का सीजन है तो ये मन्नो बहुरिया को मिठाई पसंद है तो ये मिठाई बताएंगे और कैलोरी सबकी बढ़ाएंगे।
हाँ, हाँ। <laughs> बिल्कुल, तो सा- <laughs> सामग्री है वह एक लीटर दूध, पचास ग्राम चावल, सौ ग्राम चीनी, पिस्ता, इलायची पाउडर, बादाम काजू कटे हुए ले सकते हैं और आम का पल्प जो पके आम है।
बढ़ाओ बढ़ाओ बढ़ाओ। हम्म।
तो कढ़ाई में दूध लेकर धीमी आंच में पकाएं। उसमें जो चावल आपने धो के रखे हुए हैं, थोड़े से चावल, उसे डाल दें और दूध के साथ ही उसे पकाते रहें कढ़ाई में और धीरे धीरे पकने दें तो चावल भी पक जाएगा और दूध भी गा-, गाढ़ा हो जाएगा।
हाँ, जैसे खीर बनती है ना।
अ, जैसे खीर बनती है।
हाँ।
उसके बाद उसमें शक्कर डाल दें और थोड़ा और चलाते रहें। और फिर
हाँ, लेकिन भाई इस बात का ख्याल रखें कि चावल जब पक जाए तभी उसमें शक्कर डालिएगा। हाँ।
हाँ, और कटे हुए जो ड्राई फ्रूट्स हैं, केसर है, थोड़ा सा इलायची पाउडर है, लास्ट में जब पक जाए तो डाल दें। अब उसके बाद क्या गैस बंद कर दें और ये जो खीर है उसे ठंडी होने दें।
अच्छा।
जब वो ठंडा हो जाए उसके बाद उसमें आम के जो पल्प हैं जो आप आम का आपने निकाला निकाला है उसमें आप डाल दें और साथ में छोटे छोटे जो आम आम के टुकड़े आपने पीसेस किए हुए वो भी हाँ वो भी हाँ वो भी डाल दें और सबको मिला दें और थोड़ी देर फ्रिज में रख दें क्योंकि ये जो खीर है आम की खीर ये ठंडी ही अच्छी लगती है।
गूदा निकाला है आपने। हाँ हाँ हाँ। वो भी काटा था? हाँ। जी हाँ और ध्यान रखें कि आम खट्टा ना हो, नहीं तो खराब हो जाएगी खीर आपकी।
और हाँ तो आम बिल्कुल और अगर ऐसा लगता है कि आम आपके खट्टे हैं तो आप शक्कर थोड़ा ज़्यादा उसमें मिला लें।
अच्छा हमें लगा कि जब नहीं मिलेगी खीर तो हम कहेंगे आम खट्टे हैं।
नहीं नहीं बिल्कुल और ये इस तरह से स्वादिष्ट और मीठी खीर आप सबको हमने खिलाई और अब इस कार्यक्रम से विदा लेते हैं।
बिल्कुल, जब समय हो गया तो चलना ही पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल तो मन्नो बहुरिया और नमस्कार।
प्यारी बुआ का नमस्कार।
विविध भारती।